आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
A needle is placed 45 cm from a lens form an image on the top of screen placed 90 cm on other side of lens. Identify the type of lens and determine its focal length. What is size of image if lens size of needle is 5 cm. तो यहाँ पे हमारे पास जो साइज ऑफ नीडल हमारे पास कितना है 5 सेंटीमीटर है। तो क्वेश्चन में हमें सिंपल जो you given है वो कितना है 45 सेंटीमीटर, जो कि हमारे पास लेंस के लिए तो यहाँ पे यू नेगेटिव होगा। Form an image on the screen place 90 centimetre on the another side. It means जो हमारे पास जो इमेज बनेगी उसके लिए हम बोलेंगे 90 सेंटीमीटर, जो भी होगा वो पॉजिटिव होगा क्योंकि वो अदर साइड है। आइडेंटिफाई द टाइप ऑफ लेंस, तो हमें टाइप ऑफ लेंस बताना है। तो टाइप ऑफ लेंस के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में, पहले मुझे फोकल लेंथ निकालनी पड़ेगी। तो फोकल लेंथ का फॉर्मूला क्या होगा, सिंपल लेंस फॉर्मूला यूज करके one upon F is equal to one upon V minus one upon U. तो यहाँ से हमारे पास one upon F one upon V, V हमारे पास कितना है ninety minus one upon minus forty five. So minus minus हमारे पास क्या आएगा plus one divide upon ninety plus one upon में फोर्टी फाइव। तो यहाँ से हमारे पास एलसीएम कितना आएगा इसका 90, तो यहाँ पे हमारे पास ऊपर आएगा नाइन्टी वन ज़ा वन, फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइन्टी, तो वो टू प्लस वन थ्री। सो ये हमारे पास आया वन अपॉन में थर्टी। तो यहाँ से हमारे पास जो फोकल लेंथ कितना आया है थर्टी सेंटीमीटर। तो हम देख सकते हैं कि जो हमारे पास जो फोकल लेंथ है वो क्या है, एक पॉजिटिव वैल्यू है। अगर हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू है इट मीन्स इट मीन्स जो हमारे पास जो लेंस है वो क्या है, convex lens. So lens is convex. तो जो हमारा लेंस है वो क्या है, कन्वेक्स लेंस है। नाउ अब हमें बताना क्या है इस क्वेश्चन में, what is size of image. Size of image हमारे पास क्या होगा, तो हमें पता है size of image upon size of object जो होता है वो मैग्निफिकेशन के इक्वल होता है। मैग्निफिकेशन क्या होता है, size of image divide upon size of object. So size of means height हमारे पास क्या है, height of image divide upon height of object. हमें क्वेश्चन में क्या गया, what is size of image, मुझे size of image find out करना है। If size of needle is five centimetre, size of needle हमारे पास कितना है 5 सेंटीमीटर। तो मैग्निफिकेशन का एक फॉर्मूला होता है, वो होता है v divide upon U. So v divide upon U is equal to height of image divide upon height of object. मुझे फाइंड आउट क्या करना है, मुझे फाइंड आउट करना है size of needle. So size of needle means height of image of size find out करना है। तो height of image will be equal to v divide upon U into height of object और size of object. So v हमारे पास कितना है क्वेश्चन में, वी हमारे पास है 90 क्वेश्चन में गिवन है, यू हमारे पास है माइनस फोर्टी फाइव और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें गिवन है 5 सेंटीमीटर। तो सिंप्लीफाई करने के बाद यहाँ पे हमारे पास कितना आएगा, माइनस का 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे जो हम देख सकते हैं कि जो साइज ऑफ इमेज हमारे पास आया है वो नेगेटिव आया है। तो अगर एच टू हमारे पास नेगेटिव है इट मीन्स जो हमारे पास इमेज बनेगी वो क्या बनेगी, inverted. So image will be inverted.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।